Hi guys, welcome और welcome back to my channel crazy Safi. Hope आप सब अच्छे होंगे और अच्छे ही रहे। सो, आज मैं आपके लिए एक SHOPPING HAUL शेयर करूंगी। होप आप सबको अच्छे लगेंगे। अगर आपको मेरी कंटेंट अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया कीजिए। साथ में साथ जो बेल आइकन है उसे भी हिट कर देना। तो मैं आज आपके साथ skin care, hair care, body care मैंने जो भी परचेस किया है वो ही आपके साथ शेयर करेंगे। होप आप सबको अच्छे लगेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो सबसे पहले देख लेते हैं इस वाले बास्केट पे मैंने क्या क्या लिया है। तो इस वाले बास्केट पे मैंने लिया है पॉन्ड्स की light moisturiser soft and glowing skin vitamin E and glycerin. So मैंने यहाँ पे दो डिब्बे लिए हैं। ये टू फिफ्टी एम एल के प्रोडक्ट है। इसका जो प्राइस है वो है टू नाइन्टी नाइन। तो मुझे डिस्काउंट पे मिल रहे थे तो इसीलिए मैंने दो यहाँ पे परचेस कर लिया है। इस वाले जो पॉन्ड्स मॉइस्चराइजर है इसके अगर आप अलग से रिव्यू देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं आपके साथ ज़रूर शेयर कर दूंगी। नेक्स्ट मैंने परचेज किया है ट्रेसेमे यूज बाय प्रोफेशनल न्यू की hair, hair fall defence with keratin protein. So ये वाला वन लीटर का शैम्पू मैंने परचेस किया है क्योंकि मुझे ये वाला शैम्पू जो है बहुत ज़्यादा पसंद है। इसका जो प्राइस है वो मुझे पड़ा था, कुछ डिस्काउंट पे मिल रहा था, इसलिए मैंने इसे परचेस किया है। एंड इसका प्राइस I guess seven hundred ऐसा कुछ होगा। सो, पता नहीं कहाँ पे लिखा हुआ है, शायद जो बॉक्स में था वो उसमें लिखा हुआ। सो, ये वाला ट्रेसेमी का यूज्ड बाय प्रोफेशनल जो हेयर फॉल डिफेंस जो केराटिन प्रोटीन विथ शैम्पू है। So up to ninety seven percent less hair breakage करेंगे आफ्टर वन आवर। सो मैं इसे यूज़ कर रही हूँ एंड आपको मैं बताऊंगी क्योंकि ये वाला जो शैम्पू है इसे यूज़ करने के बाद अपनी जो हेयर का तो पता नहीं, बट हेयर की जो टेक्सचर है एंड जो स्मूथनेस है वो बहुत अच्छे हो जाते हैं। इसलिए शायद केराटिन के लिए ये हो रहा है। तो ये वाला मैंने परचेस किया था एंड इसको मैंने ख़त्म कर दिया है, ऑलमोस्ट आधा ही बचे हुए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे मैंने लिया है प्लाम ऑलिव का luminous oil shower gel with rejuvenating fig with white orchid. तो ये वाला शावर जेल मैंने परचेस किया है, इसे अभी तक मैंने यूज़ नहीं किया है। आगे जाके मैं ज़रूर इसे यूज़ करूँगी। सो आप ये वाला देख सकते हो, बहुत सुंदर इसका जो पैकेजिंग है वो भी बहुत ज़्यादा मस्त है। प्लाम ऑलिव आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देख सकते हो। सो मैं इसे यूज़ करके आपके साथ एक रिव्यू शेयर करूँगी। सो हमें ये वाला तो बहुत अच्छा लगा। इसका जो प्राइस है I guess Two twenty two forty nine sorry two forty nine इसका प्राइस है। सो ये वाला मेरा नेक्स्ट है। ये वाले बॉक्स की तो यहाँ पे मैंने लिया है Biotique visibly flawless skin care. So यहाँ पे फेस वॉश मैंने दो परचेस किया है क्योंकि 200 में मुझे मिल रहे थे फोर्टी रुपीज़ ऑफ। सो मैंने इसे दो ले लिया है एंड ये दोनों सील्ड है, मैंने एक यूज़ किया है, आपके साथ मैंने शेयर भी किया था मेरा बायोटिक skincare हम जो रूटीन है वो। एंड आप देख पाओगे ये वाला मैंने अभी तक खोला नहीं है एंड जो मैंने आपको पहले दिखाया था वो मैंने यूज़ कर ली थी एंड उसका जो पोट, जो काम है मुझे बहुत अच्छा लगा, इसलिए मैंने और दो बैकअप में रख लिया है। सो ये वाला मेरा नेक्स्ट बायोटिक का bio papaya flawless flawless sorry flawless face wash है। सो ये वाला मेरा नेक्स्ट है। नेक्स्ट यहाँ पे मैंने लिया है मामाअर्थ की अल्ट्रा लाइट इंडियन सनस्क्रीन, ये S P F fifty P A plus plus है, यानी सन प्रोटेक्शन देते हैं। इसमें कैरेट, एलोवेरा एंड हल्दी है। सो ये बहुत सुंदर सुंदर है एंड इसे मैं यूज कर रही हूँ क्योंकि आपको सर्दियों में भी सनस्क्रीन लगाना चाहिए क्योंकि सन रे तो कहा कभी पर आ सकता है। इसका जो प्राइस है I guess fifty rupees हाँ मुझे पड़ा था कुछ, सो मैंने ये लिया है। एंड एक मैंने परचेस किया है गुड वाइब्स का almond skin brightening facial oil. इसका क्वांटिटी है ten M L, no parabens, cruelty free है गुड वाइब्स का हर एक प्रोडक्ट। एंड इसका जो प्राइस है वो है one forty nine rupees. And मुझे ये वाला स्किन ब्राइटनिंग फेशियल ऑयल बहुत ज़्यादा सुंदर लगा, मैंने इसे यूज़ किया है। एंड इसका जो अंदर की पैकेजिंग कुछ इस तरह से है। सो ये वाला है इसका अंदर की पैकेजिंग, ब्लू इन कलर में है, बहुत सुंदर। एंड यहाँ पे एक ड्रॉपर आपको मिल रहा है एंड इसका क्वांटिटी टेन एम एल है। सो ये वाला आप एक बार सर्दियों में यूज करके देख सकते हो, बहुत अच्छा है, आपकी स्किन को ब्राइटनिंग करती है एंड स्किन को क्लियर कर देती है। नेक्स्ट यहाँ पे है bio papaya revitalize tan removal scrub, ये मैंने आपको दिखाया था। सो ये मैंने परचेस किया है, इसका प्राइस मुझे मिला था वन फोर्टी इसका प्राइस है, बट मुझे नाइन्टी एट I guess या फिर हंड्रेड रुपीज़ के आसपास मिला था। सो मैंने इसे परचेस कर लिया था एंड मुझे ये वाला बहुत अच्छा लगा, ये वाला स्क्रब मैंने परचेस किया है। नेक्स्ट मैंने परचेस किया है एक निविया की बॉडी मिल्क लोशन, ये सेवेंटी नाइन रुपीज़ का मुझे पड़ा था। यहाँ सर्दियों के मौसम में ये बहुत अच्छा काम करा था, सो ये मैंने परचेस किया है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे परचेस किया है confession of a lip holic primer matte liquid lipstick N Y Bae की। सो ये वाला न्यू लॉन्चेस है। सो आप देख पाओगे इसका पैकेजिंग है, धांसू पैकेजिंग है, यानी कलर जो है वो है रेड या फिर जो न्यूडिस रेड है वो वाला शेड है इसमें।
इसका पैकेजिंग आप देख सकते हो सिल्वर कलर में है एंड मुझे तो बहुत अच्छा लगा। इसका एक अलग से रिव्यू एंड इसका जो स्वॉचेस है मैं आपको दिखाऊंगी। सो, इसका स्वॉचेस में मैं आपके साथ शेयर करूंगी। लिक्विड लिपस्टिक है, बहुत अच्छा एंड प्यारा कलर है, मैं आपको दिखाऊंगी। एंड तो यही पे ख़त्म होती है मेरी जो SHOPPING HAUL है वो। एंड ये वाला मुझे परचेस करते हुए बहुत अच्छा लगा एंड इसका लिंक हो सके तो मैं दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप अगर चाहो तो चेक कर सकते हो। एंड um, बाहर की नॉइज़ को इग्नोर कर देना। एंड गाइस uh, जो यहाँ पे प्रोडक्ट है मैंने खुद की पैसों से परचेस किया है, ऐसा नहीं कि मुझे कुछ ने सेंड किया है। एंड मैं आपके साथ ऑनेस्ट रिव्यू भी इसका शेयर करूंगी। तो यहाँ पे मैं अब बस आपके साथ SHOPPING HAUL शेयर किया है। I guess आपको अच्छे लगे, वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट कर देना। मेरे चैनल को अगर आप लव देते हो तो वीडियो को एक लाइक एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। सो, बस यही तक। Thank you for watching.